जोहार ओलगी। आज हम लोग present continuous tense और present perfect tense के ऊपर हम लोग लेसन करेंगे। इससे पहले हम लोग ने simple present tense के ऊपर लेसन किया हुआ था। अगर आपने वो वीडियो को अभी तक देखा नहीं है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं present continuous tense. Kurukh में present continuous tense को नन्नुम रअना परिया और हिंदी में अपूर्ण वर्तमान काल कहते हैं। कुड़ुख में इसका फॉर्मेट या स्ट्रक्चर इस प्रकार से होता है। मुख्य क्रिया के साथ में लगदान, लगदाए या लगी शब्द का प्रयोग किया जाता है और हिंदी में मुख्य क्रिया के साथ में रहा हूँ, रही हूँ, रहा है, रही है, रहे हैं शब्द का प्रयोग किया जाता है। और इंग्लिश में इसका स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस आम या तो आर या तो is plus verb four plus object. अब इससे हम लोग एक सेंटेंस बना के देखते हैं। कुड़ुख में हम लोग present continuous tense में सेंटेंस इस प्रकार से बोलेंगे, ए पाड़ा लगदन। हिंदी में कहेंगे मैं गा रहा हूँ और इंग्लिश में होगा I am singing. तो ये हम लोग का present continuous tense में था। मैंने कुछ शब्द आप लोगों के लिए रखा है जिससे आप लोग आसानी से प्रयोग करके सेंटेंस बना सकते हैं। तो जैसे कि आप ऊपर में देख सक रहे हैं, ये कुछ शब्द है जिससे आपको सेंटेंस बनाना है और सीखना है। तो अब हम लोग अगली टॉपिक जो है उस पर मूव करते हैं, present perfect tense. Present perfect tense को कुड़ुख में पूछकर आना परिया और हिंदी में पूर्ण वर्तमान काल कहते हैं। कुड़ुख में इसका फॉर्मेट होता है मुख्य क्रिया के साथ में रई, रदय, रदस आदि सब का प्रयोग किया जाता है और हिंदी में मुख्य क्रिया के साथ में चुका है, चुके हैं, चुकी है, या हूँ, ये हूँ, ये सब का प्रयोग किया जाता है। और इंग्लिश में इसका स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस have या तो has plus verb three plus object. अब इसका भी हम लोग जल्दी से सेंटेंस देख लेते हैं। कुड़ुख में हम लोग बोलेंगे नीन एड़पा केरका रअदय।
हिंदी में इसको हम लोग कहेंगे तुम घर गए हो और इंग्लिश में हम लोग कहेंगे you have gone home. तो ये हम लोग का present perfect tense में सेंटेंस था। तो आप फिर से ये जो ऊपर दिया गया शब्द है उससे आप सेंटेंस बना सकते हैं, सीख सकते हैं। तो सोचता हूँ ये जो लेसन था वो आप लोगों को समझ में आया होगा। बोलते रहिए, सीखते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो पर।